अब एक नजर इस खबर पर। कहते हैं कि नए साल की शुरुआत ईश्वर की भक्ति और पूजा पाठ दान पुण्य से हो तो साल भर समृद्धि में कोई कमी नहीं होती। इसी कड़ी में दुर्ग में भी कुछ ऐसा ही नज़ारा देखने को मिला। शहर के मध्य स्थित राजेंद्र पार्क में लोग बड़ी संख्या में अपने बच्चों के साथ पहुंचते नजर आए, जहां बच्चे नववर्ष की खुशियां मनाने झूलों व पार्क में खेलते नजर आए, तो वहीं दूसरी तरफ दुर्ग के शिवनाथ नदी स्थित महमरा घाट पर भक्ति भाव में डूबे लोग नजर आए। पूरा नदी तट पर लहराता झंडा और शिव मंदिर में दर्शन के लिए भीड़ लगी रही और ये दर्शाती रही कि नए साल का पहला दिन ईश्वर को याद कर उनका आशीर्वाद लेकर अच्छी शुरुआत से किया जाता है। लोग बड़े ही आस्था के साथ नए साल की खुशियां मनाते नजर आए। जैसे जैसे दिन बीतते गया वैसे वैसे लोगों की संख्या नदी तट पर और ज्यादा देखने को मिली। ग्रैंड एशियन न्यूज भी अपने सभी दर्शकों और शहरवासियों को नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाओं के साथ 2023 का हर दिन मंगलमय होने की ईश्वर से कामना करते हुए अपनी शुभकामनाएं देता है। ग्रैंड एशियन न्यूज के लिए दुर्ग से NASEEM FARUKI की रिपोर्ट।